नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Pankaj Mathpal, C A P C W M। स्वागत है आपका हमारे youtube channel पर। दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग का चलन बढ़ता जा रहा है और ऐसे में कई बार बहुत सारे फ्रॉड भी होते हैं, जैसे कि आपके अकाउंट से पैसे निकल जाते हैं या ATM से पैसे निकाल लिए जाते हैं। कई बार ऐसा भी होता है कि कार्ड की क्लोनिंग हो जाती है, आपका कार्ड आपके पास होता है लेकिन कोई आपका कार्ड इस्तेमाल करके ATM से पैसे निकाल लेता है। Credit Card का इस्तेमाल हो जाता है जबकि आपका Credit Card आपके पास होता है, या Net banking से Unauthorised Transaction होते हैं। तो इस तरह की शिकायतें बहुत सारी आती हैं और ऐसे में कई बार कस्टमर को यह नहीं पता होता है कि मुझे क्या करना है या मेरी लायबिलिटी क्या है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम यही बात करेंगे कि यदि कभी आपके साथ ऐसा होता है या आपको ऐसी कोई जानकारी मिलती है तो उस केस में आपकी क्या लायबिलिटी है, आपको क्या करना चाहिए, आपको पैसे आपके वापस कैसे मिलेंगे। तो इससे पहले कि इस चर्चा को मैं आगे बढ़ाऊं, एक बार फिर आपको याद दिलाऊंगा कि यदि आपने हमारा youtube channel अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही लोगों को इसके बारे में और जानकारी दें। तो दोस्तों, जैसा मैंने बताया कि कई बार जब Unauthorised Transaction होते हैं तो लोग बहुत घबरा जाते हैं और समझ नहीं आता है कि ऐसे में क्या करना है। तो मैं बताऊंगा कि आरबीआई के इस बारे में क्या निर्देश हैं। तो यदि आपके अकाउंट से पैसे निकल जाते हैं और ये बात मालूम चलती है कि इसमें कुछ बैंक की नेग्लिजेंस है, यदि बैंक की नेग्लिजेंस की वजह से पैसे आ, निकल जाते हैं अकाउंट से, Unauthorised Transaction होता है, यहां पर आप शिकायत करें या ना करें, इसमें आपकी जीरो लायबिलिटी होती है। दूसरी बात, यदि कभी फ्रॉड होता है जहां पर थर्ड पार्टी की वजह से फ्रॉड हुआ, ना तो आपकी गलती है ना बैंक की कोई गलती है, बैंक की कोई डेफिशिएंसी नहीं है और यहां पर फ्रॉड हो जाता है, तो इस केस में आपके पास जब भी बैंक से कोई कम्युनिकेशन आता है उसके बाद आप बैंक को नोटिफाई कर देते हैं, कंप्लेंट कर देते हैं। विद इन थ्री डेज, उस कम्युनिकेशन आने के थ्री डेज के अंदर अगर बैंक को आप नोटिफाई कर देते हैं तो यहां पर आपकी जीरो लायबिलिटी होगी, आपकी कोई भी लायबिलिटी यहां पर नहीं होगी। यदि कभी ऐसा होता है कि आपकी किसी वजह से, यानी कि आपने कोई अपना अकाउंट या पिन ये किसी को दे दिया, किसी का शेयर कर दिया और इस वजह से कोई Financial Fraud होता है, तो इस केस में जब तक आप बैंक को नोटिफाई नहीं करते हैं, यदि आप विद इन थ्री डेज बैंक को नोटिफाई कर देते हैं या जब भी करते हैं, तो तब तक की जो लाइबिलिटी होती है वो आपके ऊपर होती है और उसके बाद का ट्रांजैक्शन जो भी होगा उसके लिए बैंक जिम्मेदार होगा। कई बार आपने अगर इन्फॉर्म कर दिया कि आपका Credit Card चोरी हो गया है, आपने कंप्लेंट दर्ज करा दी, उससे पहले जो फ्रॉड हो गया उसके लिए जिम्मेदारी आपकी है, पर जैसे ही आपने बैंक को इन्फॉर्म कर दिया उसके बाद की जिम्मेदारी बैंक की होगी, आपको कोई भी उसके लिए लॉस बेयर नहीं करना होगा। जहां पर यह पाया जाता है कि जो फ्रॉड हुआ है उसमें ना तो आपकी मिस्टेक है ना बैंक की मिस्टेक है, लेकिन किसी थर्ड पार्टी ने फ्रॉड किया है और बैंक की कोई डेफिशिएंसी नहीं पाई जाती है, आपने भी अपना पासवर्ड पिन किसी के साथ शेयर नहीं किया है, आइडेंटिटी रिवील नहीं की है, तो उस केस में यदि आप तीन दिन से ज्यादा का वक्त हो जाता है, आप बैंक को नोटिफाई तीन दिन में नहीं कर पाते हैं, तो उस केस में आपकी थोड़ी जिम्मेदारी बढ़ जाती है। यानी ऐसे केस में यदि आपका बेसिक सेविंग्स डिपॉजिट अकाउंट है तो उस केस में आपकी जो लायबिलिटी है, जितना पैसा आपके अकाउंट से अनऑथराइज्ड तरीके से निकल गया है उतना, या फिर मैक्सिमम फाइव थाउजेंड रुपीज तक की लायबिलिटी आपकी होगी। ये कब? जब आप तीन दिन के बाद यानी कि चार से सात दिन में आप बैंक को नोटिफाई कर रहे हैं उस केस में। और यदि ये आपका कोई Credit Card है जिसकी लिमिट फाइव लाख से कम की है या कोई कैश क्रेडिट या फिर करंट अकाउंट है, इस केस में आपकी लायबिलिटी जितना पैसा निकला है उतना या फिर जितना मतलब फ्रॉड हुआ है उतना या फिर मैक्सिमम टेन थाउजेंड रुपीज की आपकी लायबिलिटी होगी। और यदि Credit Card की लिमिट फाइव लाख के ऊपर है और इस तरह से कोई फ्रॉड होता है वहां पर, तो आपकी जो लायबिलिटी है वो जितना भी फ्रॉड हुआ है वो या फिर मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक की आपकी लायबिलिटी बनेगी। तो ये थी बातें कि जहां पर आपके कार्ड से Unauthorised Transaction हो जाते हैं उस केस में आप बैंक को इन्फॉर्म करते हैं, तीन दिन में इन्फॉर्म करते हैं या तीन दिन के बाद में करते हैं। और यदि आप सात दिन तक भी बैंक को इन्फॉर्म नहीं कर रहे हैं, उसके बाद में आपने इन्फॉर्म किया, तो उस केस में फिर बैंक के बोर्ड की अप्रूव्ड जो पॉलिसी होगी उसके हिसाब से आपको कंपनसेशन या फिर आपकी जो लायबिलिटी है वो तय की जाएगी। तो दोस्तों, यदि इस तरह से आपके अकाउंट से फ्रॉड हो जाता है, अब आप क्या करेंगे? आप बैंक को इन्फॉर्म कर रहे हैं। अगर बैंक आपकी बात सीधे तरीके से नहीं सुन रहा है, आपने सिंपल कंप्लेंट की और ब्रांच में कंप्लेंट की, आपकी बात नहीं सुनी जा रही है, तो बैंक के ग्रीवांस रिड्रेसल ऑफिसर के पास अपनी कंप्लेंट दर्ज कराइए। आप राइटिंग में कंप्लेंट दीजिए और उसकी एक्नॉलेजमेंट आपको जरूर लेना चाहिए। चाहे आप ब्रांच लेवल पर भी कंप्लेंट कर रहे हैं तो उसकी आप कंप्लेंट की कॉपी जरूर लें। आप फोन के थ्रू कंप्लेंट कर रहे हैं तो भी अपना एक सर्विस रिक्वेस्ट नंबर या कंप्लेंट का जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो जरूर लें। आप हो सके तो पुलिस में भी इसकी कंप्लेंट कर सकते हैं।
और आपने कंप्लेंट जब ग्रीवांस रिड्रेसल ऑफिसर के पास की और वहां से आपको कुछ सेटिस्फैक्टरी रिप्लाई नहीं मिला तो उसके बाद में आप इसको एस्केलेट करें। बैंक का इंटरनल ओम्बड्समैन भी होता है, ये भी एक सिस्टम होता है, तो आप इंटरनल ओम्बड्समैन के पास कंप्लेंट दर्ज कराएं। लेकिन उसके बाद भी यदि आपको आपके पैसे वापस नहीं मिलते हैं, क्योंकि यहां पर विद इन टेन डेज आपके पैसे आपके अकाउंट में वापस आने चाहिए। यदि बैंक कुछ इन्वेस्टिगेशन करता है उस केस में भी शेडो क्रेडिट यानी कि आपके अकाउंट में पैसे पहले ही आ जाएंगे और उसके बाद बैंक अपना जो इन्वेस्टिगेशन है उसको पूरा करेगा और बैंक को 90 डेज में ये इन्वेस्टिगेशन पूरा करना होगा। यदि 90 डेज में इन्वेस्टिगेशन पूरा नहीं होता है तो उस केस में भी आपको आपका पैसा मिल जाएगा। और ये बात तय करना कि इसमें क्या कस्टमर की गलती थी, डेफिशिएंसी या रेस्पॉन्सिबिलिटी कस्टमर के एंड पे थी, ये जिम्मेदारी बैंक की है, आपकी नहीं है। तो बैंक प्रूव करेगा कि यहां पर जो गलती हुई है वो आपसे हुई है, आपने कोई जो अपनी आईडी है वो रिवील की है, ये सब जिम्मेदारी बैंक की है कि वो इस बात को प्रूव करेंगे। अगर वो नहीं प्रूव कर पाते हैं तो इसका मतलब आपकी कोई मिस्टेक नहीं है और आपको आपका पूरा पैसा, क्योंकि जैसे मैंने बताया टेन डेज में आपका शेडो क्रेडिट आ जाता है, यानी कि अकाउंट में पैसा आ जाता है। लेकिन उस केस में ऐसा होता है कि बाद में अगर यह पाया जाए कि उसमें मिस्टेक आपकी थी तो बैंक उस पेमेंट की रिकवरी कर सकता है। लेकिन 90 डेज में यदि वो इन्वेस्टिगेशन पूरा खत्म हो जाता है और वहां पाया जाता है कि इसमें आपकी मिस्टेक नहीं है या फिर बैंक प्रूव नहीं कर पाता है, दोनों ही केस में फिर वो पैसा बैंक आपसे वापस नहीं ले सकता है, वो पैसा आपको मिल जाएगा। अब यहां पर यदि बैंक आपकी बात नहीं सुन रहा है, आपको पैसा वापस नहीं दे रहा है, और जैसा मैंने बताया कि ग्रीवांस रिड्रेसल ऑफिसर से आपने शिकायत कर दी, इंटरनल ऑम्बड्समैन में शिकायत कर दी, आपने nodal officer, grievance redressal officer के बाद आप प्रिंसिपल नोडल ऑफिसर को शिकायत कर सकते हैं, और उसके बाद में ये जो मैंने बताया कि इंटरनल ऑम्बड्समैन है वहां पर शिकायत करते हैं, यहां पर आपकी शिकायत नहीं सुनी जाती है, तो फिर आपके पास आरबीआई की जो ऑम्बड्समैन स्कीम है, बैंकिंग ऑम्बड्समैन स्कीम है, उसके अकॉर्डिंग आप बैंकिंग ऑम्बड्समैन के पास अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कि बैंकिंग ऑम्बड्समैन स्कीम के तहत आपने शिकायत कैसे दर्ज करा सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप उस पर चर्चा करेंगे। तो मुझे उम्मीद है कि जानकारी आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और साथ ही जितना अधिक से अधिक हो सके इसको शेयर भी करें। और यदि आपने हमारा YouTube channel अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें। इसी तरह की महत्वपूर्ण जानकारी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you. जय हिंद।